Hello everyone, welcome back to my channel Makeup of aarushika. I hope you all are doing well. तो चलिए वीडियो को करते हैं start. Today's video is going to skin care routine. तो मेरे फेस पे बहुत से पिंपल हो गए थे, टाइनी से और छोटे छोटे से बम्प्स हो गए थे, तो उसको टैकल करने के लिए मैं अपना Skine care रूटीन करने वाली हूँ स्टार्ट। तो सबसे पहले मैंने अपने फेस पे लगाना स्टार्ट कर दिया फेस वॉश। तो आपने कभी भी फेस वॉश को डायरेक्टली अपने फेस पे नहीं लगाना है। जब भी आप लगाएं उसको अपने पाम्स पे लगा अच्छे से रब करके और वेट फेस पे अप्लाई करना है। इसको अप्लाई करेंगे हम फाइव मिनट्स के लिए। अच्छे से अपने फेस को क्लीन कर लेंगे। आप कोई भी अपना फेवरेट फेस वॉश ले सकते हैं according to your skin, dry oily कुछ भी हो सकती है आपकी स्किन टाइप। तो मेरी स्किन टाइप है कॉम्बिनेशन, तो मैं ऑयली स्किन वाले प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ समर्स में, क्योंकि मेरी स्किन एक्सेसिव ऑयली हो जाती है। इसको क्लीन करने के बाद मैं हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा क्लेंजिंग। मिल्क क्लेंजिंग यूज़ कर रही हूँ मैं अपने फेस पे, जिससे कि हमारे फेस पे डबल क्लेंजिंग हो जाएगी, जिससे हमारी जो भी एक्स्ट्रा डर्ट है वो अच्छे से रिमूव हो जाएगी डीपली। तो हमने अपने फेस पे क्लेंजिंग अच्छे से करनी है। आप कोई भी क्लेंजिंग ले सकते हैं अपने फेस को क्लीन करने के लिए। तो मैं आप लोगों को प्रेफर करूँगी आप डेली टू टाइम्स क्लेंस करें फेस को, क्योंकि डबल क्लेंजिंग से आपका फेस है ना वो अच्छे से क्लीन हो जाता है। समर्स में जो भी हमारे फेस पे टैनिंग वगैरह होती है वो अच्छे से रिमूव हो जाएगी। तो इसको अच्छे से क्लेंस करने के बाद मैंने अपने फेस को कर लिया है क्लीन। तो नेक्स्ट स्टेप होगा एक्सफोलिएट, तो जो कि मेरा सबसे फेवरेट स्टेप है, तो मैं अपने फेस पे करती हूँ। हमारे फेस पे पिंपल हो गए थे, उस अकॉर्डिंग आपने कोई भी लाइक स्क्रब को हार्शली अपने फेस पे अप्लाई नहीं करना, जेंटली अपने फेस को स्क्रब करते रहिए। Exfoliate because it is a my favourite step. तो मुझे एक्सफोलिएट करना बहुत अच्छा लगता है अपने फेस को, इससे हमारे फेस की जितनी भी डेड स्किन है वो रिमूव हो जाती है। तो इससे अलग सा ही ग्लो आता है आपके फेस पे। अच्छे से स्क्रब करने के बाद मैं अपने फेस को कर लूँगी क्लीन। हमारा फेस हो चुका है क्लीन, तो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा टोनर। तो मैं अपने फेस पे लगा रही हूँ स्ट्रेंजर, जो कि मेरे फेस पे जितने भी पिंपल्स के बैक्टीरिया हैं उनसे फाइट करेगा। तो अगर आप लोगों के फेस पे कोई भी पिंपल या कुछ नहीं है तो आप कोई भी टोनर यूज़ कर सकते हैं according to your skin type. तो नेक्स्ट स्टेप है हमारा अप्लाइंग मॉइस्चराइज़र। तो मॉइस्चराइज़र को मैं अच्छे से अप्लाई करूँगी अपने फेस पे, थोड़ा हल्का हल्का अपने हाथों से मसाज करेंगे फेस पे, जिससे आपके फेस के जो भी ब्लड सर्कुलेट होने लग जाएगा, आपके फेस पे नेचुरल ग्लो आएगा। तो मैं अपने आईज़ पे भी फिंगर के साथ राउंड आउट करी, जिससे आपके आईज़ की पफीनेस है वो कम हो जाएगी। तो next step at the last of this step मैंने अप्लाई किया फेस मास्क। ये D I Y face mask नहीं है, तो मैंने अपने फेस पे इसको अप्लाई किया। हमने फेस मास्क को टेन मिनट्स के लिए अपने फेस पे अप्लाई करके रखना है। उसके बाद हम इसको रिंस आउट कर देंगे। इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा अप्लाइंग सम डिफरेंट हम फेस मास्क। तो मेरा फेस मास्क हो गया ड्राई, तो मैंने उसको कर दिया Peel out. तो हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा पीलिंग योर स्किन। तो मैंने अपने स्किन पे लगाया है एवयूथ का पीलिंग फेस मास्क। तो मैंने इसको अच्छे से ड्राई होने दिया है टेन मिनट्स के लिए, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स। इसके बाद जो इसको रिमूव करते it is a very satisfying look. तो मुझे बहुत अच्छा लगता है पीलिंग मास्क यूज़ करना। मैंने बहुत सारे पीलिंग मास्क यूज़ किए हैं। तो इसको पील करने के बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा applying some S P F on your face. S P F लगाना अपने फेस पे is a very important part. तो मैं अपने फेस पे हमेशा एस पी एफ लगाती हूँ क्योंकि अब तो हमारी स्किन है वो डीपली क्लीन हो चुकी है, तो हमें अपने स्किन को यूवी रेजेस से बचाना है, इसलिए मैं अपने फेस पे लगा रही हूँ S P F. Applying any time, never skip your S P F in summer and winters. I like applying S P F. I hope you like this video. Subscribe for more.